नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य राजेश। Anokhasutra में आपका स्वागत है। आज मैं lohe ka challa के विषय में बताने जा रहा हूं, रहस्यों को भी बताऊंगा, इसे धारण करने के ऊपर क्या कारण है और क्या लाभ है, क्यों पहनना चाहिए, किसे पहनना चाहिए, किसे नहीं पहनना चाहिए, इस पर भी चर्चा करेंगे। और किस समय में इसका पहनने से सर्वाधिक लाभ मिलता है वह समय भी आपको बताया जाएगा। आप ध्यान से इस वीडियो को सुने, बहुत महत्वपूर्ण है। ऐसे ही आप एक लोहे की छल्ला खरीद लेते हैं बाजार से और उसे धारण कर लेते हैं बीच वाली उंगली में, लेकिन रहस्य क्या है, इसे धारण करने के उपरांत क्या फल मिलेगा, इसके बारे में जानना जरूरी है। कैसे, कब, किस दिन धारण करना चाहिए, किस उंगली में धारण करना चाहिए, यह भी जानना जरूरी है। सबसे पहली बात है कि lohe ka challa हमें क्या लाभ दे सकता है। आप सुनने में तो लगता है लोहे की छल्ला है, परंतु इसे आसान न समझिए। अगर यह आपके ऊपर सेट कर जाता है और आपको इसका नीड है, आपके शरीर डिमांड कर रहे हैं, तो निश्चित लाभ देंगे। जैसे एक प्रैक्टिकल उदाहरण लिया जाए, यदि आपको लोहे की कमी है शरीर में और उससे संबंधित कोई बीमारी है, जैसे आयरन की कमी हो जाना, आप एक बार लोहे की छल्ला पहनकर देखें, lohe ka challa पहनते ही आपके शरीर के अंदर में उसका बैलेंस होना शुरू हो जाएगा। यह एक प्रैक्टिकल और मेडिकल बात है, लेकिन इसका मानसिकता पर भी प्रभाव दिखता है, भौतिक जगत में भी प्रभाव है। धन दौलत, मानसिक तनाव, टेंशन, पारिवारिक सुख, इन सब पर भी इसका प्रभाव दिखता है। कैसे, किन लोगों को अधिक प्रभाव दिखेगा, किन को अधिक लाभ दिखेगा, इसके बारे में भी हम जानें। और कुछ ऐसे भाग्यशाली राशि वाले हैं जो जीवन भर इस छल्ले को धारण कर सकते हैं। कुछ ऐसे भाग्यशाली राशि वाले हैं जो जीवन भर, यदि आपको आवश्यकता है तो भी, नहीं है तो भी। नहीं तो सबसे पहली बात है, एक बात जान लें, देखा गया है कि शनि की साढ़े साती जिनके ऊपर चल रहा है उन्हें धारण करना चाहिए। वर्तमान समय में शनि की साढ़े साती धनु पर समाप्त हो रहे हैं, अब उन्हें कोई जरूरत नहीं है। लेकिन मकर, कुंभ और मीन वालों को आने वाले समय में मीन वालों को तीनों को पहनना चाहिए। दो राशि और है, एक वृश्चिक राशि जिसके ऊपर ढैया आने वाले हैं और एक कर्क राशि जिसके ऊपर अष्टम ढैया आने वाले, ये दो राशि हुए, उधर तीन, पांच राशि वाले ऐसे हैं जिनको यह छल्ला पहनना चाहिए। वर्तमान समय की बात है। फिर जैसे जैसे राशि बदलेंगे आपके साढ़े साती लगेंगे, आपके ऊपर ढैया लगेंगे, आप उस अनुसार उसे पहने और जब ढैया समाप्त हो, साढ़े साती समाप्त हो तो आप उतार दें। इससे लाभ क्या है? शनि देव का सबसे प्रिय लोहा है और लोहे से बनी हुई यह छल्ला है। कभी-कभी घोड़े की नाल की अंगूठी भी पहनते हैं, नाव की कांटी भी पहनते हैं, लेकिन इसके बारे में हम आपको बाद में विस्तार से चर्चा करेंगे, उसका लाभ के बारे में भी बताएंगे। वर्तमान समय में लोहे की, lohe ka challa की बात हो रही है। जब इस छल्ले को हम पहनते हैं तो मानसिक तनाव सबसे पहले कमता है, घरेलू कलह से हम बचते हैं, आर्थिक समस्याओं से बाहर निकलते हैं, धन की समस्याओं से बाहर निकलते हैं, धन का आगमन होता है। हाथ हमेशा तंग रहता था, खाली रहता था, वह भरा रहता है। और यह सबसे अधिक आपके गुस्सा, टेम्पर पर निर्भर करता है, उसे शांत करने में सबसे आगे, क्योंकि यह लोहा, यह एक ऐसा धातु है जो आपके टेम्पर को भी डाउन करता है, चांदी भी और लोहा भी, ठंडा रत्न है। अब इसमें हम देखते हैं कि किन जातक को पहनना चाहिए, तो उसमें सबसे पहला मकर राशि वाले, कुंभ राशि वाले जीवन भर पहने, वृषभ राशि वाले और तुला राशि वाले जीवन भर पहने, क्योंकि वृषभ तुला के योग कारक शनि होते हैं और शनि का ही यह धातु है, और मकर कुंभ के स्वामी होते हैं शनिदेव, उनका ही धातु है। इसलिए ऐसे चार राशि वाले मकर, कुंभ, वृषभ और तुला वाले जीवन भर इसे पहने। ढैया हो या ना हो, ढैया हो तो कोई बात नहीं, पहने, साढ़े साती हो चाहे ना हो, जरूर पहने। इससे आपको लाभ दिखेगा। शनि आपके मजबूत होंगे, आपको लाभ प्रदान करेंगे, चूंकि योग कारक है तो आपके नाम यश को बढ़ाएंगे, धन की स्थिति को खत्म करेंगे, करियर रोजगार में सपोर्ट करेंगे, प्रमोशन दिलाएंगे, हेल्थ वाइज आपको अच्छे रखेंगे, मानसिक तनाव से आपको बचाएंगे, समाज में प्रतिष्ठा बनेगी, विभिन्न तरह के लाभ आपको दिलाएंगे। दिखने में बड़ा सरल है lohe ka challa, परंतु काम जबरदस्त है। अब देखते हैं इसे पहनना कैसा महत्वपूर्ण है, यह जानना कि इसे कैसे धारण करना चाहिए, क्योंकि जब हम शनि देव के रूप में इसे धारण कर रहे हैं तो शनिवार का दिन तय है और शनि की उंगली बीच वाली होती है। आपको दाहिने हाथ या बाएं हाथ किसमें धारण करना है यह महत्वपूर्ण हो जाता है।
लोहे को बहुत लोग दाहिने हाथ में धारण करते हैं और बहुत लोग को, को देखा गया है कि बाएं हाथ में धारण करते हैं। जैसे स्त्रियों को बाएं हाथ में पहनने का राइट्स है और पुरुष भी कभी-कभी बाएं हाथ में धारण कर लेते हैं। आप इसे अपने ऊपर ले आजमा के देखें, दोनों उंगली में आप पहन के देखें क्रम से, सांच को आँच किया। आप पुरुष हैं तो राइट हैंड में पहने शनिवार को, और देखें एक सप्ताह चालीस दिन कैसा फीलिंग होता है। अगर आपको कुछ महसूस नहीं हो रहा है तो उसे बायां में कर दे, या आपको पहनने के बाद कुछ इरिटेशन या कुछ प्रॉब्लम महसूस हो रही है तो भी बायां में कर दे। बायां में अंततः वह सेट करेगा ही। तो दहिना में पहले पहने, क्योंकि दहिना में बहुत तेज असर डालता है। अगर आपको इसका तेज असर प्रभावित कर रहा है, मान लिया जाए आपके राशि कुछ उल्टा पुल्टा है जो इनसे सेट नहीं कर रहा है, तो आपको हो सकता है प्रभावित करे, आप साढ़े साती में धारण करें तब उसे बायां में। जैसे मेष राशि वाले, सिंह राशि वाले, उसके बाद वृश्चिक राशि वाले, मीन राशि वाले, धनु राशि वाले, मिथुन राशि वाले, कन्या राशि वाले, ये जो राशि वाले हैं वो शनि के साढ़े साती में और ढैया में पहने। दाहिना हाथ में पहनने के बाद अगर उसे कुछ इरिटेशन पैदा हो, कुछ प्रॉब्लम लगे, तो उसे आप बायां हाथ में कर दे, फिर कोई प्रॉब्लम नहीं, ये भी समस्याएं खत्म। अब हम देखते हैं शनिवार के दिन धारण करने से पूर्व क्या करना है। Lohe ka challa आप बाजार से कहीं से खरीद के लाते हैं, या घोड़े के नाल ही हो क्यों ना, उससे बनी हुई, लेकिन आप उस छल्ला को ला के एक दिन पूर्व ही सरसों तेल में डाल के छोड़ दें। सरसों तेल में इसलिए कि वह शनि के लिए ही माना जाता है और लोहे है, क्योंकि हम बहुत सारे रिंग को गंगा जल में धोते हैं, लेकिन इसे भी धोएंगे। पहले सरसों तेल में इसे छोड़ दे रात्रि भर, सवेरे शनि, शनिवार के सवेरे को उसे निकाले, अच्छी तरह से धो करके पोंछ करके, और उसे आप एक बार गंगा जल में धो ले और फिर रख करके पूजा करें, अगरबत्ती दिखावे नहा धो के। और इसे जो पहनना है इसका टाइमिंग को आप निश्चित तौर पर ध्यान में रखें, तब इसका लाभ देखें। टाइमिंग है दिन के ग्यारह पैंतीस से लेकर के बारह पच्चीस के बीच में। याद रखें, इस टाइम को मिस ना करें। यदि आपको किसी कारणों से इस अवधि में नहीं पहन पाते हैं और आप चले जाते हैं और आप देखते हैं कि हम ऑफिस से आते हैं कैसे पहनेंगे, तो आप इस अवधि में इसे पूजा कर लें। पूजा करने के उपरांत आप कागज में मोड़ के प्रणाम करके कह दे कि हम आपको धारण करेंगे, इस अवधि में आप हमको लाभ देंगे। आप पॉकेट में रख लें और दिन में जहाँ भी है आप उस टाइम को नोट कर लें और उस टाइम पर इसे निकाल के एक बार प्रणाम करके और उसे धारण कर लें।
दाहिना हाथ में पहले धारण करें, उसके बाद देखिए क्या चमत्कार होता है, आपको अच्छा लाभ दिखेगा। और जैसे इनके मेडिकल इफेक्ट्स भी हैं, आपका बीपी बढ़ा रहता है तो आप lohe ka challa पहने, आप देखिए वह नियंत्रण में रहेगा। यदि आपको डिप्रेशन ज़्यादा हो, टेंशन तनाव बहुत ज़्यादा हो तो lohe ka challa पहने। आपको पता नहीं है राशि क्या है, लग्न क्या है, कोई बात नहीं है, आपके जीवन में किसी भी तरह के अचानक समस्याएं आ जाए या नहीं तो अचानक आपके जीवन में उल्टा पुल्टा होना शुरू हो जाए, आप जैसे चल रहे थे आप देख रहे हैं कि अब कुछ भिन्न हो रहा है, कुछ परेशानी बढ़ रही है, समझ जाए कि कहीं ना कहीं आपको साढ़े साती ढैया चालू हो गया। आप इसे इस तरह जरूर पहने। तो आप जब पहनेंगे तो आपको अच्छा फील होगा, आप समस्याओं से बाहर निकलेंगे। तो इस तरह आप इस रिंग का लाभ लें। धन्यवाद।